Hello everyone, welcome back to PA IT and MS Pragnya Academy IT and Management Studies. Myself Mukesh Tiwari. आज का हम टॉपिक शुरू करने जा रहे हैं E-Mail Marketing. इसके पहले के हमने जो टॉपिक्स, जो वीडियो हमने देखे हैं, उस देखा था लास्ट, उसमें एफिलिएट मार्केटिंग के बारे में हमने डिस्कस किया था। और अभी तक जो भी हमने टॉपिक्स जो डिस्कस किए हैं, अभी सिर्फ और सिर्फ उनके इंट्रोडक्शंस हमने डिस्कस किए हैं। डिटेल्ड वीडियोस अभी और नेक्स्ट आएंगे, ठीक है। तो अगर किसी के वीडियोस अगर मिस हो गए हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और अभी तक किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। एंड बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन भी आप लोगों को मिलता रहे। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग। What is email marketing? An act of sending a commercial message to a group of people by an email. हम कोई भी कमर्शियल मैसेज, कमर्शियल कंटेंट या कमर्शियल इंफॉर्मेशन एक ग्रुप ऑफ पीपल को, कुछ लोगों को हम बाय एन इलेक्ट्रॉनिक मेल अगर भेज रहे हैं तो वो एक्ट हमारा क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग कहलाता है। तो हम किसको किसको भेजते हैं? पोटेंशियल कस्टमर्स को और अपने जो एग्जिस्टिंग कस्टमर्स है, करंट कस्टमर्स है, उनको भेजते हैं। और इनमें, इसमें कंटेंट क्या क्या हो सकता है भाई? हमारा एड, कुछ एडवर्टाइजमेंट हो सकता है भाई, जो हमारा प्रोडक्ट है या कुछ नया प्रोडक्ट हमने लॉन्च किया है या पहले से कुछ प्रोडक्ट है, उसके फीचर्स, उसके बेनिफिट्स, ठीक है, कुछ नए ऑफर्स हो सकते हैं भाई, डिस्काउंट या एटसेट्रा कुछ भी, ठीक है। कुछ बिजनेस सीख करने के लिए, या जैसे कई बार आपने देखा होगा भाई, कई बड़ी कंपनियां होती हैं, कुछ डिस्ट्रीब्यूटर्स के लिए या कुछ कॉन्ट्रैक्टर के लिए एक ऑफर या कुछ इस तरीके का कुछ स्कीम वगैरह लॉन्च करके ईमेल के थ्रू भेजते हैं वो लोग, भाई डिस्ट्रीब्यूटर बनाए जाए हमारे, ठीक है। सेल्स इंक्रीज करने के लिए, सेल्स वगैरह के लिए, सेल्स रिक्वेस्ट के लिए, या कुछ एनजीओ जो होते हैं डोनेशन के लिए ईमेल आती है, कई बार आपने देखा होगा, ठीक है। तो ये सब क्या है, कमर्शियल एक्टिविटीज़ हैं, ठीक है। तो इन सब से रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है, जो भी मैसेज है, अगर हम इलेक्ट्रॉनिक मीडियम के थ्रू, इलेक्ट्रॉनिक मेल के थ्रू हम किसी के इनबॉक्स में भेज रहे हैं तो वो एक्ट हमारा क्या है, वो एक्ट हमारा क्या है, इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग, ठीक है। अब कुछ लोगों का एक परसेप्शन लोगों ने बना रखा है कि भाई इलेक्ट्रॉनिक मार्केटिंग आजकल के टाइम में यूजफुल नहीं है, बहुत ज़्यादा यूजफुल नहीं है, ठीक है। भाई जाहिर सी बात है उन लोगों के लिए यूजफुल नहीं है जो इसको मतलब ठीक तरीके से नहीं कर रहे हैं, ठीक है। ठीक तरीके से करने का सेंस मतलब ये ये बना कि भाई कई बार क्या होता है कि भाई आप ईमेल क्या कर, ईमेल आईडीज क्या करते हैं किसी थर्ड एजेंसी के थ्रू, ठीक है, थर्ड एजेंसी के थ्रू ईमेल ले लेते हैं। अब वो आपको पता नहीं है कि भाई जो प्रोडक्ट हम मतलब जो प्रोडक्ट हम दे रहे हैं या देने वाले हैं, ठीक है, ये प्रोडक्ट जिसका ईमेल आईडी हमें मिला है उससे रिलेटेड है नहीं है, ठीक है, तो उसके लिए यूज़फुल होगा कि नहीं होगा। पर हमने, हमें ईमेल मिला, हमने भेज दिया, हमारा काम ख़त्म, जाहिर सी बात है हमारे को रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा, जीरो परसेंट रिस्पॉन्स मिलेगा, ठीक है। एक एग्जांपल लेते हैं हम, अगर एक इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट है या कॉलेज है, उसके पोटेंशियल कस्टमर कौन-कौन से हो सकते हैं भाई? नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो सकते हैं, या फिर उनके टीचर्स हो सकते हैं, उनके गार्जियंस हो सकते हैं, उनके पेरेंट्स हो सकते हैं, उनके बड़े भाई बहन हो सकते हैं, ठीक है। अगर इनका डेटा हमें मिलता है, इनकी ईमेल आईडीज हमें मिलती है, या उस इंस्टीट्यूट को मिलती है, उस कॉलेज को मिलती है, अगर वो कॉलेज उन आईडीज़ पे अपना कंटेंट या अपनी इंफॉर्मेशन, अपनी कोर्सेज की डिटेल उन, उन आईडीज़ पे ईमेल के थ्रू भेजता है, तो जाहिर सी बात है जिसको भी करना होगा वो ज़रूर कांटेक्ट करेगा उस कॉलेज को, ठीक है। अगर हम किसी और को वैसे ही भेज देंगे तो क्या होगा, वो बंदा उस अपनी इनबॉक्स में आई हुई मेल को ओपन भी करके नहीं देखेगा, डिलीट कर देगा डायरेक्ट। होता है, आप लोगों के साथ भी कई बार हुआ होगा, मेरे साथ भी होता है, मैं भी करता हूँ, ठीक है। लेकिन अगर आपने अपने टारगेट ऑडियंस को ठीक से एनालिसिस किया हुआ है, ठीक है, और एक ऑथेंटिकेटेड एजेंसी से डेटा लिया है और डेटा भी ऑथेंटिकेटेड है, तब आप अगर उसको भेज रहे हो अपने कमर्शियल मैसेज को, तो बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं कि बिजनेस कन्वर्जन हो, ठीक है, कस्टमर कन्वर्ट हो, ठीक है। और दूसरा, हम करंट कस्टमर को ही भेजते हैं। करंट कस्टमर के पास क्या होता, करंट कस्टमर क्या होता है, हमारा ऑलरेडी कस्टमर होता है, पहले से कस्टमर होता है, उसका डेटा हम रखते हैं, ठीक है, जैसे मोबाइल नंबर रख, रखते हैं, ईमेल आईडी रखते हैं, एड्रेस रखते हैं, नाम रखते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ कि भाई कुछ ऑफर आया, जैसे आप लोग क्या करते हो, कई बार बिग बाजार में या इधर किसी बड़े शोरूम या मॉल वगैरह में जाते हो, तो वो आपसे फॉर्म वगैरह फिलअप करा के रख लेते हैं। वो, वो क्या करते हैं, एक तरीके से डेटा कलेक्ट कर रहे होते हैं वो, ठीक है, जिसमें मोबाइल नंबर हो गया, आपका नाम हो गया, एज ग्रुप हो गई, है ना, इस तरीके का ईमेल आईडी वगैरह हो गया, ठीक है। तो कुछ ऑफर आता है या कुछ स्कीम आती है तो लोग क्या करते हैं, आपको मैसेज के थ्रू या ईमेल के थ्रू भेजते हैं, ठीक है। तो वो करंट कस्टमर का जो डेटा है हमारे पास, वो हमारे ऑलरेडी हमने ऑथेंटिकेट कर रखा है, वो हमारा ऑथेंटिकेटेड डेटा होता है, ठीक है। उनको भेजते हैं तो जाहिर सी बात है वो दोबारा से।
हमारे प्रो-, दूसरे प्रोडक्ट को भी यूज़ कर सकते हैं, करने के चांसेस होते हैं, वो हमारे ईमेल को खोल ओपन भी करके देखेंगे, ठीक है। उसके 99% चांस होता है कि वो अगर हमारे करंट, करंट कस्टमर को हमने क-, कोई कमर्शियल मैसेज भेजा है तो 99% चांस है कि वो उसको ओपन करके एक बार ज़रूर चेक करेगा, ठीक है। तो उसमें कन्वर्जन, कन्वर्जन चांसेस क्या है, ज़्यादा हैं। इसी के अलावा पोटेंशियल कस्टमर्स को अगर हमें भेजना है तो हमारे पास ऑथेंटिकेटेड डेटा होना चाहिए, ठीक है। हाँ, हमारे टारगेटेड ऑडियंस का ऑथेंटिकेटेड डेटा होना चाहिए, तभी कन्वर्जन के चांसेस हमारे होंगे। नहीं तो फिर उस तरीके से भी जैसे बाकी लोग कह रहे हैं कि भाई E-Mail Marketing आजकल के टाइम में यूजफुल नहीं है, तो जाहिर सी बात है अगर आप उसको ठीक से ईमेल, E-Mail Marketing करोगे नहीं तो जाहिर सी बात है यूजफुल होगे नहीं। तो देखते हैं benefits of digital marketing. Digital marketing, sorry यहाँ पे ये मिस्टेक हो गई है, ये जो है यहाँ पे ये E-Mail Marketing है, ठीक है, इसको करेक्ट कर लीजिएगा आप लोग, E-Mail Marketing, ठीक है। नेक्स्ट में भी शायद हो रखा होगा, यस, इसको भी करेक्ट कर लीजिएगा, E-Mail Marketing, ठीक है, टाइपिंग एरर है ये। तो Benefits-of-E-Mail-Marketing हम देखते हैं तो क्या है, E-Mail Marketing is a very cost effective. Cost effective कैसे है? हमने स्टार्टिंग अपने वीडियोस में एक एग्जांपल लिया था भाई ट्रेडिशनल मार्केटिंग के अंदर पैम्फलेट और लीफलेट का, पैम्फलेट और लीफलेट का। तो उसके लिए क्या है, हमें पहले प्रिंट कराना पड़ेगा, ठीक है, पहले डिजाइनिंग करेंगे, उसको कंटेंट देंगे, फिर वो प्रिंट होगा, प्रिंट होगा तो एक एम्प्लॉय हायर करेंगे, वो उस पर्टिकुलर एरिया में जाएगा, ठीक है, फिर उसको बांटेगा। लेकिन यहाँ क्या है, हमारे पास हमारे टारगेटेड ऑडियंस का ऑथेंटिकेटेड डेटा है, हमने डिज़ाइन किया, ईमेल के थ्रू उसको डायरेक्ट भेज दिया। कितना टाइम लगा? कोई भी टाइम नहीं लगा, हमें एम्प्लॉय भी हायर नहीं करना पड़ा, ठीक है।
कॉस्ट हमारी ऑफलाइन मार्केटिंग के थ्रू भाई प्रिंटिंग के लिए भेजा, एम्प्लॉय भी हायर कर रहे हैं, उन सबकी कॉस्ट मिला के, ठीक है, तो कंपेयर करें तो E-Mail Marketing जो है बहुत ही लेस कॉस्ट आती है अगर पैम्फलेट और लीफलेट के थ्रू हम अपना इंफॉर्मेशन या कॉमर्शियल मैसेज अगर किसी को दे रहे हैं तो, ठीक है। तो the cost of E-Mail Marketing is very less by other means of marketing. Permission based होता है भाई, अगर हम किसी को भेज रहे हैं मैसेज, कमर्शियल मैसेज, ठीक है, अगर हमारा करंट कस्टमर है, उसने हमारी सर्विसेज को सब्सक्राइब किया हुआ होता है, ठीक है, सब्सक्राइब किया होता है तो हमारा वो जेन्युइन कस्टमर होता है, ठीक है, वो उसने हमें ऑथराइज किया होता है कि भाई हम अपना कमर्शियल मैसेज या कुछ इन्फॉर्मेशन हम उसको भेजें, तो उसमें चांसेस बढ़ जाते हैं कि वो हमारी ईमेल को ओपन करके देखे, ठीक है। और जब ईमेल ओपन करेगा तो अगर उसको कुछ अपीलिंग कंटेंट लगता है तो उस जाहिर सी बात है उसको लिंक को भी क्लिक करेगा, लिंक को क्लिक करेगा तो हमारी डायरेक्ट वेबसाइट पे पहुंचेगा और वहां से बाकी जो और भी प्रोडक्ट है उनको भी देखेगा, और इनडायरेक्टली कहें तो कस्टमर कन्वर्जन के चांस जो है इंक्रीज हो जाते हैं, ठीक है। इसके बाद आता है शेयरेबल, सॉरी शेयरेबल। अब जैसे आपने आप लोगों ने सुना होगा माउथ टू माउथ मार्केटिंग, ये क्या होती है? अब एक एग्जांपल लेता हूँ, मैंने एक रिस्ट वॉच खरीदी है किसी भी कंपनी की, एक्स वाई जेड कंपनी की, ठीक है, मुझे तो बहुत अच्छी लगी, मेरा फ्रेंड आया उसको भी अच्छा लगा, मैंने बताया उसके फीचर्स समझाए उसको कि भाई इसमें, इस वॉच में, रिस्ट वॉच में ये ये फीचर्स हैं, ऐसे ऐसे हैं, ये बहुत बढ़िया है, ठीक है, उसको भी अच्छा लगा, उसको भी अपीलिंग लगा, तो कहाँ से लिया भाई आपने? तो मैंने सो एंड सो स्टोर से जाके लिया है, तो उसने भी जाके बाय कर लिया। अब ये कंपनी के लिए, उस कंपनी के लिए क्या हुआ, माउथ टू माउथ मार्केटिंग हो गई। उस कंपनी ने एक्टिवली कुछ किया, कुछ भी नहीं किया, ठीक है। मैं उस प्रोडक्ट से इतना इम्प्रेस था कि मैंने अपने फ्रेंड को, अपने रिलेटिव्स को उस प्रोडक्ट के बारे में बताया, वो उससे मतलब उसमें उन लोगों ने इंटरेस्ट दिखाया और जाके शोरूम से या स्टोर से जाके डायरेक्ट उन्होंने खरीद लिया। डायरेक्ट कंपनी का मार्केटिंग डिपार्टमेंट ने कुछ किया, कुछ भी नहीं किया, ठीक है। उसी तरीके से अगर मेरे एग्जिस्टिंग कस्टमर्स हैं या पोटेंशियल कस्टमर भी हैं, ठीक है, अगर मैं उनको ईमेल भेजता हूँ।
अब जैसे मैंने एग्जांपल लिया था इंजीनियरिंग कॉलेज का, ठीक है, और मान लो जो हमारे पास ईमेल आईडी है वो किसी के पेरेंट की है या किसी के ब्रदर की है या किसी के फ्रेंड की है, ठीक है, पेरेंट की मान के चलते हैं तो पेरेंट की है तो उनका लड़का अगर मान लो बच उनका लड़का बेटा या बेटी जो भी है इंजीनियरिंग करने के इच्छुक हैं या वो अपने बच्चों को इंजीनियरिंग करवाना चाहते हैं तो क्या होगा, या उनका उनका फ्रेंड अपने बच्चों को इंजीनियरिंग करवाना चाहता है तो क्या होगा, अगर उन उनके फ्रेंड के ईमेल आईडी उनके पास होगी तो वो उसको फॉरवर्ड कर देंगे, ठीक है। तो जाहिर सी बात है फ्रेंड ने फॉरवर्ड किया है या पेरेंट्स ने फॉरवर्ड किया है, ठीक है, तो सामने वाला उसमें और इंटरेस्ट दिखाएगा, उसको ओपन करेगा, देखेगा, ठीक है, उसको अपीलिंग लगेगा तो वो उसको लिंक पे क्लिक करेगा, ठीक है, उसको लगेगा कि हाँ इंजीनियरिंग कॉलेज अच्छा है, वो फिर उस कॉलेज से कम्युनिकेट भी करेगा, ठीक है। यानी कि ईमेल के थ्रू हमने कमर्शियल मैसेज जो भी भेजा है वो शेयरेबल भी है, ठीक है। तो just similar mouth to mouth marketing की तरह ये आप डायरेक्ट कुछ नहीं करोगे, लेकिन आपके जो कस्टमर हैं या हो, होने वाले कस्टमर हैं, उनका कोई जानने वाला है, उनको उस उस प्रोडक्ट या सर्विस की नीड है तो वो पर्सन उसको डायरेक्टली भेज सकता है, शेयरेबल है। ब्रांड और new product promotion, brand promotion के लिए या न्यू प्रोडक्ट के प्रमोशन के लिए अगर जैसा कि हमने देखा कि परमिशन बेस्ड है, शेयरेबल भी है, कॉस्ट इफेक्टिव भी है, ठीक है, तीनों को अगर मिला दिया जाए तो ये ब्रांड प्रमोशन और न्यू प्रोडक्ट के प्रमोशन के लिए भी बहुत इफेक्टिव है, ठीक है। क्यों? चूंकि ये परमिशन बेस्ड है, हमारे करंट कस्टमर ने सब्सक्राइब किया होता हमारी सर्विसेज को, शेयरेबल है, करंट और पोटेंशियल कस्टमर इसको शेयर कर सकते हैं हमारे कमर्शियल मैसेज को, और कॉस्ट इफेक्टिव बहुत ही कम कॉस्ट में, बहुत ही कम लागत में हम इसको कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम अपना नया प्रोडक्ट या नया कोई ब्रांड हमने लॉन्च किया है, ठीक है, अगर हम भेज रहे हैं किसी को, उनको अच्छा लगा तो वो आगे किसी और को भेजेंगे, ठीक है। तो इससे क्या होगा, हमारा नया प्रोडक्ट या हमारा नया न्यू जो ब्रांड है वो ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को, कस्टमर के पास रीच आउट हो जाएगा, ठीक है। तो इससे क्या होगा, हमारा नए प्रोडक्ट की अवेयरनेस बढ़ेगी, ब्रांड की अवेयरनेस बढ़ेगी, ठीक है। भाई कैसे अवेयरनेस <coughs> सॉरी अवेयरनेस कैसे बढ़ सकती है भाई, आपका कंटेंट ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे तभी तो अवेयरनेस बढ़ेगी ना।
तो क्योंकि ये शेयरेबल है, अब परमिशन बेस्ड है, ठीक है। परमिशन बेस्ड अगर आपके करंट कस्टमर ने सब्सक्राइब कर रखा है तो परमिशन बेस्ड है, ठीक है, आप उनको तो भेजोगे भेजोगे। शेयरेबल है तो आपके पोटेंशियल कस्टमर और करंट कस्टमर दोनों इसको शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कस्टमर इंक्रीज हो गए, उन्होंने उन्होंने आपने हज़ार लोगों को भेजा और सबने पाँच पाँच लोगों को और भेजा तो क्या हुआ, पाँच हज़ार लोगों के पास पहुंच गया आपका कंटेंट, ठीक है। और कॉस्ट इफेक्टिव है, बहुत ही कम लागत में आप ये काम कर सकते हो, ठीक है। तो हम यूं कह सकते हैं कि भाई E-Mail Marketing ब्रांड और न्यू प्रोडक्ट के प्रमोशन के लिए भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। मेजरेबल है भाई, जो भी एक्टिविटी आपने जो मेल भेजा है, जो भी मैसेज भेजा है, आप उसको मेजर कर सकते हो। जो भी आप कैंपेन चला रहे हो, ईमेल कैंपेन चला रहे हो, ठीक है, वेब एनालिटिक्स और जो सॉफ्टवेयर जो टूल टूल यूज कर रहे हो उसमें ये फीचर्स होते हैं कि आप कस्टमर के रिस्पॉन्स को, कस्टमर की एक्टिविटी को आप मेजर कर सको, कैलकुलेट कर सको, उसको देख सको कि भाई हाँ कस्टमर ने किस तरीके का रिस्पॉन्स दिया, कितने क्लिक्स आए, ठीक है, कितने व्यू आए, ये सब आप चेक कर सकते हो, ठीक है। और अकॉर्डिंग ये सारी इंफॉर्मेशन अगर आपके पास मिलेगी तो अकॉर्डिंगली जो है आप एक्शन भी ले सकते हो। लेस इंट्रूसिव, अब फॉर एग्जांपल अब देखते हैं कि भाई कोई पर्सन है अपने ऑफिस में है, बहुत बिजी है, काम कर रहा है, या इवनिंग में थका हारा या जब भी है नाइट ड्यूटी करके ही, ठीक है, वो आया अपने घर पे आराम कर रहा है। इसी बीच में किसी क्रेडिट कार्ड वाले का फ़ोन आ जाता है, ठीक है। अमूमन तो 90% लोग उस कार्ड को यूज भी कर रहे होते हैं, ठीक है। आजकल लोग तीन तीन चार चार पाँच पाँच कार्ड रखते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, टेलीफोन आता है और उसको बहुत रिक्वेस्ट करता है बंदा कि हाँ भाई ये कार्ड के ये फीचर है वो फीचर है। अब बंदा बहुत इरिटेट हो जाता है, मना करता रहता है, ठीक है। तो टेलीफोन मार्केटिंग के केस में क्या है, कस्टमर को आप इरिटेट कर जाते हो, लेकिन E-Mail Marketing के केस में आप इरिटेट नहीं करते हो उसको। आप आपने ईमेल भेजा, वो इसके, उसके कस्टमर के इनबॉक्स में चला गया, ठीक है। अब कस्टमर को जब टाइम होगा, जब भी वो अपनी ईमेल चेक करेगा, ठीक है, मान लो एक्स वाई जेड बैंक ने का जो है ये क्रेडिट कार्ड की जो को, कोई कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी मैसेज उसके इनबॉक्स में गई और वो एक्स वाई जेड का बैंक का आपका यूज भी कर रहा है।
ठीक है, तो यूज कर रहा है उस, जाहिर सी बात है उसको जिस सर्विस को या जिस प्रोडक्ट को यूज, यूज कर रहा है उसी से रिलेटेड कोई इंफॉर्मेशन या मेल उसके इनबॉक्स में आई है, तो जाहिर सी बात है एक बार तो उसको ओपन करके देखेगा, देखेगा अगर वो फीचर या ऑफर उसको खुद के लिए रिलीवेंट लगेगा तो जाहिर सी उसको वो एडॉप्ट भी करेगा, उसको लेगा भी, यूज भी करेगा, ठीक है। अदरवाइज वो अपने फ्रेंड को भी बताएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप कस्टमर को इरिटेट नहीं करते हो और कस्टमर कन्वर्ट, कन्वर्ट आउट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। इन्वायरमेंट फ्रेंडली, और जैसा कि अब हम देख रहे हैं क्या सारा डेटा जो सारी जो इन्फॉर्मेशन है, सारा जो मैसेज है वो इलेक्ट्रॉनिक कम्युनिकेशन के थ्रू जा रहा है। ना तो हमें पेपर यूज करना, ना किसी को प्रिंटिंग के लिए देना, ठीक है, ना केमिकल्स यूज होने, तो जाहिर सी बात है फिर इलेक्ट्रॉनिक इन्वायरमेंट फ्रेंडली तो है ही है। टाइम सेविंग, टाइम सेविंग भी है भाई, आपने यहाँ क्लिक किया वहाँ उसके इनबॉक्स में मैसेज पहुँच गया। लेकिन पैम्फलेट और लीफलेट के केस में क्या होगा, मान लो आप नोएडा में हो, ठीक है, नोएडा में आपकी फर्म है या कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन है, आपको अलीगढ़ में कुछ प्रोडक्ट के बारे में, सॉरी, प्रोडक्ट के बारे में अवेयरनेस फैलानी है, अपने प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है लोगों को, तो क्या करोगे, आपने पैम्फलेट या लीफलेट छपवाया, एक एम्प्लॉय हायर किया और भेज दिया जी उसको अलीगढ़, ठीक है, या तो खुद बांटेगा, नहीं तो वहाँ न्यूज़पेपर वालों को देगा, तो न्यूज़पेपर वाले का भी चार्ज हो गया, टाइम लगा, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या हुआ, आपके पास ऑथेंटिकेटेड डेटा भी है, टारगेटेड ऑडियंस का ऑथेंटिकेटेड डेटा है, एग्जिस्टिंग कस्टमर का भी डेटा है, और आपने उसको कंटेंट अपना तैयार किया और ईमेल आईडी के थ्रू डायरेक्ट यहाँ क्लिक, सबमिट बटन पे क्लिक किया, जैसे ही सेंड बटन पे जैसे ही क्लिक किया वहाँ उसके इनबॉक्स में पहुँच गया। और जब उसको टाइम होगा वो अपना ईमेल ओपन करके देखेगा, ठीक है, अगर उसको अप, आपका कंटेंट अपीलिंग लगेगा और उस तो आगे वो जो है फर्दर जो भी रिलीवेंट है उसको एक्शन लेना है वो लेगा, ठीक है। रियल टाइम मार्केटिंग, तो रियल टाइम मार्केटिंग कैसे होती है, इसके अंदर आप जो भी टूल और यूज करते हो E-Mail Marketing के लिए, उसमें ऑटोमेटेड ट्रिगर्स होते हैं, ठीक है।
मान लो कि आपने हज़ार कस्टमर को भेजा है, ठीक है, कुछ ने उसमें ओपन किया होगा, कुछ ने नहीं किया होगा, या कुछ ने ओपन करके जो लिंक प्रोवाइड किया है उस पर क्लिक भी किया होगा। तीन कंडीशन बनी, और भी बन सकती हैं, ठीक है। तो जिस टूल के थ्रू कर रहे हो वो क्या है, उसके अकॉर्डिंग ही एक्शन लेके आपने एक ऑटोमेटेड पूरा सिस्टम उसमें डिजाइन किया हुआ है, ठीक है। जिसने ओपन नहीं किया उसको कुछ दूसरा मैसेज जाएगा, जिसने ओपन कर लिया, ठीक है, बट कोई एक्शन नहीं लिया उसको कुछ दूसरा मैसेज जाएगा, जिसने ओपन भी किया, लिंक पे भी शेयर, लिंक भी क्लिक किया, आपके वेबसाइट पे भी गया, ठीक है, उस तो उसको कुछ दूसरा मैसेज जाएगा। सॉरी फ्रेंड, थोड़ी सी तबीयत ख़राब है जिसकी वजह से जो है वीडियो अपलोड करने में थोड़ा टाइम भी लगा है इस बार, ठीक है। तो दरअसल खांसी वगैरह हो रही थी। नेक्स्ट देखते हैं अब डिसएडवांटेजेस ऑफ E-Mail Marketing. ये इसको आप करेक्ट कर लेना आप लोग, ये डिजिटल गलत प्रिंट हो गया है। कई बार क्या होता है कि आपका कंटेंट जो है ईमेल के थ्रू जो भेज रहे हैं वो इस तरीके से ठीक से डिज़ाइन नहीं होता है, तो होता क्या है, स्पैम में चली जाती है वो मेल, जो आपकी कमर्शियल मैसेज है वो कहाँ चली जाती है, स्पैम में। और स्पैम में 99% लोग जाके देखते भी नहीं, तो यानी कि आपकी जो मेहनत है वो बेकार गई। तो आपको अपना कंटेंट जो है कुछ इस तरीके से डिज़ाइन करना है, ठीक है, ताकि आपका जो कमर्शियल मैसेज है, ईमेल है, वो स्पैम में ना जाके उसके इनबॉक्स में जाए। तो अगर गलत ईमेल आईडी हो, ठीक है, या इनकम्प्लीट ईमेल आईडी हो, ठीक है, या आपने जो कंटेंट लिस्ट जो डिज़ाइन की हुई है वो ठीक से नहीं डिज़ाइन की हुई है, ठीक है, तो क्या होता है, आपकी मेल जो है डिलीवर नहीं हो पाती है, ये भी चांसेस है।
तो जो भी आपके पास कंटेंट लिस्ट है, ईमेल आईडी का जो डेटा है, वो अपने, जैसे बार बार मैं कह रहा हूँ, टारगेटेड ऑडियंस का ऑथेंटिकेटेड डेटा होना चाहिए, तभी आप उस पर्टिकुलर कस्टमर तक पहुंच पाओगे। Designing problem, email must be designed so that it appears as it should cross multiple device and email providers. कई ईमेल, आपका जो ईमेल है, आपने जो कमर्शियल मैसेज है वो इस तरीके से डिज़ाइन होना चाहिए। <clears throat> भाई कोई जीमेल यूज़ कर रहा है, कोई आउटलुक यूज़ कर रहा है, कोई याहू मेल यूज़ कर रहा है, कई ईमेल प्रोवाइडर्स हैं, कोई अपने स्मार्टफोन में देख रहा है, कोई टैब में देख रहा है, कोई लैपटॉप में देख रहा है, कोई कहीं देख रहा है, कोई डेस्कटॉप पे देख रहा है, ठीक है। तो आपका ईमेल इस तरीके से डिज़ाइन होना चाहिए कि वो सभी डिवाइसेस पे ओपन हो जाए और हर ईमेल प्रोवाइडर्स के पास भी ओपन हो जाए। कई बार क्या होता है, कई ईमेल प्रोवाइडर्स क्या होते हैं, सिर्फ टेक्स्ट ही अलाउ करते हैं, ग्राफिक्स उसमें नहीं आ पाते, है ना। तो कम से कम ग्राफिक्स का यूज करते हुए, मैक्सिमम टेक्स्ट का यूज करते हुए आपका कंटेंट इतना अट्रैक्टिव होना चाहिए, कंप्लीट होना चाहिए, ताकि यूज़र उसको ओपन करे, देखे और कंप्लीट इंफॉर्मेशन उसको मिल जाए, ठीक है। तो ये बड़ा चैलेंजिंग होता है कि आप ईमेल कैसे डिज़ाइन करो, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर आपने ईमेल ठीक से डिज़ाइन नहीं की हुई है, ईमेल डिजाइनिंग में कुछ प्रॉब्लम है, तो आपका जो कंटेंट है जो है रीड नहीं किया जाएगा, कस्टमर का रिस्पॉन्स नहीं आएगा, ठीक है। साइज इश्यू, आपने ईमेल डिज़ाइन तो बहुत अच्छा कर दिया, लेकिन इतनी लंबी ईमेल है, इतना लंबा मैसेज है कि कस्टमर उसको रीड करते करते इरिटेट ही हो गया, उसने छोड़ दिया, उसको कंप्लीट पढ़ा ही नहीं। तो जो है, जो आपके कमर्शियल मैसेज का कंटेंट स्मॉल, शॉर्ट और जो है कम से कम इमेजेस का यूज करते हुए शॉर्ट हो और कंप्लीट हो, ठीक है। ये नहीं कि शॉर्ट के चक्कर में हमने कंप्लीट मैसेज ही नहीं दिया, ठीक है। कंप्लीट हो, शॉर्ट हो और कम से कम इमेजेस का यूज किया हो, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा चांस बनते हैं कि कस्टमर जो है उसको रीड कर सके, ठीक है। क्योंकि किसी के पास इतना टाइम नहीं होता कि वो दो चार पेज की ईमेल पढ़ने बैठ जाए किसी कॉमर्शियल मैसेज की, ठीक है।
एक स्क्रीन में जितना आ जाए उतना सफिशिएंट है, ठीक है। कम से कम में अपनी पूरी बात को समझाना है और कम से कम इमेज भी, क्योंकि कई बार क्या होता है किसी ब्राउज़र पे, किसी सर्विस प्रोवाइडर पे इमेज लोड होने में टाइम लगता है, तो उससे क्या है कस्टमर इरिटेट हो जाता है। <coughs> सॉरी। अब टूल्स या सॉफ्टवेयर जो है E-Mail Marketing के लिए यूज किए जाते हैं, जो कुछ काफ़ी सारे टूल्स हैं, ठीक है, इसमें कुछ जो है हम देखेंगे बाकी के बारे में। ये कुछ हैं Active Campaign, Mailchimp, Sendinblue, Get Response, इनके थ्रू जो है आप अपनी ईमेल भेजते हो, ठीक है। किस तरीके से होता है, जैसे अभी पीछे हमने एग्जांपल समझाया था, आपने अब एक कॉमर्शियल मैसेज या ईमेल डिजाइन किया, आपने भेजा, तो क्या चांसेस बनते हैं, या तो कस्टमर उसको ओपन करेगा या तो नहीं ओपन करेगा, ठीक है। ओपन भी करेगा, रीड भी करेगा, और अगर आपने लिंक प्रोवाइड किया है तो उस पर क्लिक भी करेगा। तो जिसने रीड किया है, लिंक जो प्रोवाइड कराया है उस पर क्लिक भी किया है, ठीक है, उसके पास कुछ अलग तरीके से मैसेज जाए, जिसने नहीं ओपन किया उसके पास कुछ अलग तरीके से मैसेज जाए, कुछ अलग कंटेंट जाए, ताकि उसको ज़्यादा अपील कर सके। अब जिसने क्लिक कर लिया, लिंक को, लिंक पे क्लिक भी किया है और आपकी वेबसाइट पे भी किया, आप उसने प्रोडक्ट भी एक्सप्लोर किया, ठीक है, लेकिन कुछ परचेज नहीं किया, कोई सर्विस अवेल नहीं करी, तो उसके पास मैसेज जाना चाहिए कुछ और ऑफर का, ठीक है। अगर उसने परचेज कर लिया, कोई सर्विस अवेल कर ली, तो उसके पास थैंक यू का मेल जाना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से हम ऑलरेडी पहले से इन कंटेंट को डिजाइन करके ऑटोमेटेड सिस्टम में लगा सकते हैं इन टूल्स के थ्रू या इन सॉफ्टवेयर के थ्रू, ठीक है। ये नहीं कि हमें बैठ बैठ के सारी चीज़ें देखते रहना है, नहीं, ठीक है, पहले से हम सेट कर लेंगे। इसकी जो सिचुएशन है, ये तीन सिचुएशन है, इनके अलावा और भी सिचुएशन हो सकती हैं, डिपेंड करता है भाई किस टाइप की सर्विस है, किस टाइप का प्रोडक्ट है, ठीक है। ये आपको या ऑर्गेनाइजेशन को एनालाइज करना पड़ेगा भाई क्या क्या सिचुएशन हो सकती हैं, कस्टमर कैसा कैसा बिहेव कर सकता है और किस बिहेव के, के अकॉर्डिंग मेरे हमें ऑर्गेनाइजेशन को कैसा एक्शन लेना है, है ना। तो उस तरीके कंटेंट डिजाइन करके ऑटोमेटेड सिस्टम में वो लगाएंगे, और कस्टमर जैसा भी बिहेव करेगा उसको नेक्स्ट उसी तरीके का जो है मैसेज उसको पहुंच जाएगा और वो ऑटोमेटिकली पहुंचेगा, ठीक है। तो इससे इन टूल्स का यूज करते हुए हमारी E-Mail Marketing क्या है, थोड़ा इजी हो जाती है, ठीक है। इसके बाद इसमें हम कस्टमर के एक्शन को, कस्टमर के ने जिस तरीके से रिस्पॉन्स दिया उस रिस्पॉन्स को हम मेजर भी कर सकते हैं। भाई उसने क्लिक किया, कितने क्लिक्स आए, कितने व्यूज़ आए, ठीक है, और उस व्यू पे हमारी लीड जनरेट हुई कि नहीं हुई, ठीक है, उसने परचेज किया हमारा प्रोडक्ट कि नहीं किया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमारे को इन सॉफ्टवेयर के थ्रू, इन टूल्स के थ्रू मिल जाती है। देखेंगे हम डिटेल में इन सब चीज़ों को आगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। Take care and stay safe. अगर कंटेंट आपको यूजफुल लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अभी तक जो हम लोग कर रहे हैं दोस्तों, ये जो है इंट्रोडक-, इंट्रोडक्शन है, ठीक है। इंट्रोडक्शन Digital Marketing में प्रत्येक टॉपिक का अभी इंट्रोडक्शन चल रहा है, ठीक है। डिटेल्ड वीडियो सबकी अभी नेक्स्ट आएंगी, वो मैं आपको धीरे-धीरे बताता रहूँगा, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे ही अपलोड हो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे।